समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव आज बुलंदखंड के ही चुनाव दौरे पर हैं और कल झांसी में एक जनसभा को संबोधित करते हुए अखिलेश यादव ने बीजेपी पर जमकर हमला किया है और अखिलेश यादव ने कहा कि यूपी में समाजवादी सरकार बनने पर अगर कोई अपराधी, कोई गुंडा, कोई माफिया गड़बड़ करने की कोशिश करेगा तो उसे दूर भेज दिया जाएगा, वो यूपी में दिखाई नहीं देगा। सीएम योगी पर भी निशाना साधते हुए उन्होंने कहा कि आपको पता है कि बाबा मुख्यमंत्री गुंडे माफियाओं का नाम क्यों लेते हैं, क्योंकि वो सुबह-सुबह शीशे में किसी को देख लेते हैं, शीशे में वो सबसे पहले जिसे देख लेते हैं फिर उसी की चर्चा पूरे दिन करते हैं। अखिलेश यादव ने आगे कहा कि डबल इंजन की सरकार ने लोगों की नौकरियां और रोजगार छीने हैं और यही नहीं, इनके लोग ही बैंकों से पैसा लेकर भी भाग गए और ये चिल्लाते हैं परिवार वाले, परिवार वाले। याद रखना, इन जिनके पास परिवार नहीं है वो परिवार वालों का दुख दर्द नहीं समझ सकते। तभी इनके लोग 28 बैंकों का पैसा लेकर भाग गए। उन्होंने कहा कि नोटबंदी के बाद सारा व्यापार बर्बाद हो गया। कोरोना के समय सारे धंधे और कारखाने बंद थे, लेकिन हमारे किसानों ने खेती नहीं छोड़ी। उसी का परिणाम है कि आज हमारी अर्थव्यवस्था बच गई। अगर किसान भी खेती नहीं करता तो देश की अर्थव्यवस्था नहीं बच सकती थी। इसलिए अगर समाजवादी को ही यूपी में मौका मिलता है तो हम पहले से ही ज्यादा काम करके दिखाएंगे और बिना भेदभाव के करेंगे। हम लोग विकास करना चाहते हैं। यूपी विधानसभा चुनाव अब तीसरे चरण की ओर बढ़ रहा है और हर दिन के साथ तीन इन चुनाव के बयानबाजी भी और ज्यादा तेज होती नजर आ रही है। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने एक बार फिर से मुख्तार अंसारी को लेकर समाजवादी पार्टी पर जमकर निशाना साधा है और कहा है कि सपा की सरकार में मुख्तार अंसारी बाहर था और आज वो जेल के अंदर है। यही नहीं, मुख्तार के चुनाव लड़ने को लेकर भी उन्होंने विरोधियों को आड़े हाथों लिया है। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा सोमवार को लखीमपुर खीरी में ही बीजेपी के पक्ष में चुनाव प्रचार के लिए पहुंचे थे और इस दौरान ही उन्होंने मुख्तार अंसारी को लेकर समाजवादी पार्टी और अखिलेश यादव पर जमकर निशाना किया। और इसके साथ ही आपको बता दें कि उन्होंने मुख्तार अब्बास नकवी को भी इसको लेकर भी उनकी दोस्ती पर सवाल उठाते हुए कहा कि ये दोस्ती इतनी गहरी है, उन्होंने जेल में ही उन्हें टिकट दे दिया। और जेपी नड्डा ने कहा कि सपा की सरकार में मुख्तार अंसारी जेल के बाहर था, आज वो जेल के अंदर है, आज वो जेल के अंदर से चुनाव लड़ रहा है और चुनाव लड़ाने वाले से भी उसकी इतनी दोस्ती गहरी है कि जेल में ही बंद व्यक्ति को भी उन्होंने टिकट दिया है।